नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। अर्थशास्त्र या economics प्रैक्टिस सेट-02 में तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, कीन्स के रोजगार सिद्धांत का मूल बिंदु है। कीन्स के रोजगार सिद्धांत का मूल बिंदु है। तो कीन्स के रोजगार सिद्धांत का मूल बिंदु क्या है? दिया है समग्र मांग, समग्र पूर्ति, प्रभावी मांग, प्रभावी पूर्ति। तो इसमें करेक्ट आंसर होगा 3 नंबर वाला, प्रभावी मांग। तो रोजगार सिद्धांत का मूल बिंदु क्या है? प्रभावी मांग है, ये कहें कीन्स के अनुसार। क्वेश्चन नंबर 2 है, कीन्स के अनुसार सट्टा उद्देश्य हेतु मुद्रा की मांग। कीन्स के अनुसार सट्टा उद्देश्य हेतु मुद्रा की मांग। तो मुद्रा की मांग क्या है? तो इसमें आंसर होगा 2 नंबर, यानी ब्याज की दर के साथ ऋणात्मक रूप से परिवर्तित होती है। यानी सट्टा उद्देश्य हेतु मुद्रा की मांग क्या होता है कि ब्याज की दर के साथ ऋणात्मक रूप से परिवर्तित होती है। क्वेश्चन नंबर 3 है, मुद्रा के परिणाम सिद्धांत के अनुसार मुद्रा की पूर्ति एवं कीमत स्तर में, कीमत स्तर में क्या होता है ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन। यानी मुद्रा के परिणाम सिद्धांत के अनुसार मुद्रा की पूर्ति एवं कीमत में, तो इसमें क्या होगा आंसर? इसमें देखिए 3 नंबर सही होगा, धनात्मक एवं अनुपातिक संबंध होता है। मुद्रा परिणाम सिद्धांत के अनुसार जो मुद्रा की पूर्ति एवं कीमत स्तर में क्या होता है? धनात्मक एवं अनुपातिक संबंध होता है। क्वेश्चन नंबर 4 है, व्यापार संतुलन वस्तुओं के बराबर होता है। व्यापार संतुलन जो है वस्तुओं के बराबर होता है। तो व्यापार संतुलन वस्तुओं के बराबर होता है किसमें होता है? आयात प्लस निर्यात में, कि निर्यात माइनस आयात में, कि आयात माइनस निर्यात में, या इनमें से कोई नहीं। तो व्यापार संतुलन वस्तुओं के बराबर कब होता है? जब निर्यात माइनस आयात हो। इसमें आंसर हो जाएगा 2 नंबर सही है, निर्यात माइनस आयात।
क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से प्रथम घात वाला समरूप फलन कौन सा है? निम्नलिखित में से प्रथम घात वाला समरूप फलन कौन सा है? तो प्रथम घात वाला समरूप फलन कौन सा है? इसमें आंसर होगा तीन नंबर सही है, काब डगलस उत्पादन फलन, काब डगलस उत्पादन फलन। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से मुद्रा आपूर्ति की सर्वाधिक तरल माप क्या है? निम्नलिखित में से जो मुद्रा आपूर्ति है उसकी सर्वाधिक तरल माप क्या है? तो सर्वाधिक तरल माप है एम वन, इसमें आंसर हो जाएगा वन नंबर सही है, एम वन, एम वन तो सर्वाधिक मुद्रा तरल है, जबकि एम वन विस्तृत मुद्रा है। <clears throat> इसमें जो है तरल पूछा है तो एम वन होगा। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? भारत में जो गरीबी हटाओ का नारा था किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? तो इसमें आंसर हो जाएगा दो नंबर सही है, पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत, पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्न में से कौन सा कथन सीमांत लागत तथा औसत लागत एसी के बीच राही संबंध को बताता है? के बीच राही संबंध को बताता है। इसमें कौन सा आंसर सही होगा? इसमें तीन नंबर वाला आंसर सही होगा, यानी यदि एसी वक्र यू आकार का है तो एमसी वक्र एसी वक्र को उसके न्यूनतम बिंदु पर काटता है, उसके न्यूनतम बिंदु पर काटता है। तो ये वक्र है। क्वेश्चन नंबर नौ है, शुद्ध लाभ में सम्मिलित नहीं है। शुद्ध लाभ में क्या सम्मिलित नहीं है ये पूछा जा रहा है इसमें। शुद्ध लाभ में सम्मिलित नहीं है तो शुद्ध लाभ में जो है नव प्रवर्तन का पारितोषिक ये सम्मिलित नहीं है, यानी तीन नंबर सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दस है, मुद्रा परिणाम के कैम्ब्रिज समीकरण में यदि कुल उत्पाद वाई तथा मुद्रा एम दोनों अपरिवर्तित रहे और के में वृद्धि हो जाए तो, तो कंडीशन क्या होगा? इसमें आंसर हो जाएगा ए, यानी निरपेक्ष मूल्य स्तर गिर जाएगा, निरपेक्ष मूल्य स्तर जो है गिर जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, फिशर के मुद्रा परिणाम सिद्धांत की प्रमुख आलोचना इसलिए है कि, फिशर के जो मुद्रा परिणाम सिद्धांत की प्रमुख आलोचना इसलिए है कि, यानी क्या किया कि इस पर आलोचना होती है।
की, तो इसमें आंसर होगा ए सही है ग्यारह का, यानी वन नंबर सही है इसमें। और दिया है कि यह सिद्धांत हमें यह नहीं बताता कि किस प्रकार मुद्रा की मात्रा में परिवर्तन कीमत स्तर को प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, उपकर होता है। उपकर होता है तो उपकर क्या होता है? तो इसमें आंसर होगा चार नंबर, यानी एक कर जिससे प्राप्त आय किसी विशेष उद्देश्य से खर्च की जाए उसी को उपकर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, लाभ अनिश्चितता का पारितोषिक है, यह विचार प्रतिपादित किया। लाभ जो है अनिश्चितता का पारितोषिक है, यह विचार प्रतिपादित किया। तो यह विचार किसने प्रतिपादित किया था? तो इसमें आंसर हो जाएगा दो नंबर सही है, नाइट ने। किसने? नाइट ने। क्वेश्चन नंबर चौदह है, आर्थिक विकास की निम्न अवस्थाओं में से किस एक का उल्लेख रोस्टो ने नहीं किया? तो रोस्टो ने नहीं किया था, तो ये उल्लेख है एकाधिकार पूंजीवादी की अवस्था। दो नंबर सही है इसमें, इसका उल्लेख नहीं किया है रोस्टो ने, तो एकाधिकार पूंजीवाद की अवस्था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भारत में राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत है। तो भारत में राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत क्या है? तो इसका मुख्य स्रोत है तृतीयक क्षेत्र। तीन नंबर सही होगा, तृतीयक क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुई थी। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की जो है स्थापना ये कब हुई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुई थी, इसमें देखिए आंसर हो जाएगा दो नंबर, यानी यूएनए के स्थापित होने के परिणाम स्वरूप, यूएनए के स्थापित होने के परिणाम स्वरूप अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की। और यहाँ पर एक जुलाई को ये निर्णय लिया गया था, एक जुलाई से बाईस जुलाई जो 1944 में ब्रेटन वुड नामक स्थान पर जो है चौवालीस राष्ट्र संयुक्त मौद्रिक एवं वित्तीय सम्मेलन में सम्मिलित हुए थे, जिसने आईएमएफ की स्थापना का निर्णय लिए थे। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, श्रीमती जॉन रॉबिन्स की पुस्तक का नाम है। श्रीमती जॉन रॉबिन्स की पुस्तक का नाम है, तो इनकी पुस्तक का नाम है the economics of imperfect competition. ये नंबर सही है, एक नंबर। क्वेश्चन नंबर अठारह है, नाइट का लाभ सिद्धांत लाभ को क्या करता है?
नाइट का लाभ सिद्धांत लाभ को जो है अनिश्चितता उठाने का प्रतिफल मानता है, अनिश्चितता उठाने का प्रतिफल मानता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, समानतः तटस्था वक्र मूल बिंदु की ओर उत्तल होता है क्योंकि सीमांत प्रतिस्थान दर क्या होगा? सीमांत प्रतिस्थान दर जो है, प्रतिस्थान दर घटता हुआ होता है। दो नंबर सही इसमें, घटता हुआ होता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, एक ही मांग वक्र पर चलन को, एक ही मांग वक्र पर चलन को मांग में विस्तार या संकुचन कहते हैं। तीन नंबर सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, यदि मांग वक्र वाई अक्ष के समानांतर होता है तो मांग की कीमत लोच, तो मांग की जो है कीमत लोच क्या होगा ये पूछा जा रहा है इसमें। तो मांग की जो कीमत लोच होगी शून्य होती है। तीन नंबर सही है। क्वेश्चन नंबर बाईस है इसमें, निम्नलिखित में से कौन सा एक केंद्रीय सरकार का कर नहीं है? कौन सा इनमें से जो है केंद्रीय सरकार का कर नहीं दिया है? सीमा कर, आय कर, निगम कर, भूमि कर। तो कौन जो है केंद्रीय सरकार का कर नहीं है? तो इसमें आंसर हो जाएगा चार, भूमि राजस्व। भूमि राजस्व जो है केंद्रीय सरकार का कर नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्न में से किसे अग्रगामी कर नहीं बनाया जा सकता? किसे अग्रगामी कर नहीं बनाया जा सकता? तो कर है उत्पाद कर। चार नंबर सही है, उत्पाद कर को जो है अग्रगामी कर नहीं बनाया जा सकता। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, व्यापारिक बैंकों द्वारा जनित साख का नियंत्रण कौन करता है? व्यापारिक बैंकों द्वारा जनित साख का नियंत्रण कौन करता है? तो जनित साख का नियंत्रण कौन करता है? तो वह है भारतीय रिजर्व बैंक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, केंद्रीय बैंक का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य है। केंद्रीय बैंक का जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य है, तो केंद्रीय बैंक का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है? साख नियंत्रण। तीन नंबर सही है इसमें, साख नियंत्रण। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।